हलो फ्रेंड्स आज हम आप सभी के लिए उत्तर रेल्वे और पुर्वत्तर रेल्वे की सीमा पर इस्थित सराय रिवर से डबलिंग की अपडेट लेकर आए हैं हलो फ्रेंड्स मैं हूँ शैनवाज और आप देख रहे हैं दे शैनवाज यूटूब चैनल दोस्तों आज की वीडियो में हम आप सभी के लिए सीताफू सिटी जेक्सन से सीताफू जेक्सन के बीच में जो डबलिंग का काम चला है उसकी अपडेट सराय रिवर से लेकर आए हैं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि पुर्वतर रेल्वे मंडल में और उत्ता-रेल्वे मंडल में डबली का काम कितना अभी तक हो चुका है और कौन-से मंडल में सबसे ज़्यादा काम कर लिया गया है तो आप लोग वीडियो को इसकी मत तो फ्रेंट्स सामने आप देख सकते हैं जो ये आपको ट्रेक दिखाई दे रहा है नया नवेला ये ट्रेक सीतापुर सिटी जक्षन के दिशास से आया हुआ है जो कि यहाँ पर ट्रेक बिचाने का काम सुरू हो चुका है आप सभी को बता दें सीतापुर सिटी से रोजा के पर गड़ा रखने का तो ये काम पूरी तरीके से कंपलीट हो चुका है जानीकि जो यहाँ पर चार गगड़ लॉंच होने थे तो चारो गड़ोर पूरी तरीके से पिलर के उपर रख लिए गये हैं तो बहुत ही बड़ा काम था यह इस सेक्शन के बीच में सिधापू सिटी से सीधापू जेक्शन की बीच में तो फाइनली यह काम पूरी त्रेके से complete हो चुका है और चारों गर्डर पिलर के उपर रेलवे ट्रेक है वो गुजारा जाएगा तो दोस्तों काम की रफ्तार काफी तेज है उत्तर रेलवे मंडल में और आप सभी को बता दें सीता पुसीटिक से जो सराय रिवर है जहां पर मौझूद हैं इसकी दूरी रखबक एक किलिमेटर की है तो आप देख सकते हैं कि यहा कि रफ्तार काफी तेज है और यह एक किलिमेटर का सेक्षन बचा हुआ है सीधापु सीडि से सराय रिवर के बीच में जो की उत्तर रेलवे मंडल में आता है हमारे मुरादाबाद डिविजन में तो दोस्तों देख सकते हैं दोनों ही साइड में जो स्लीपर है उसके पर र रगा लेगे हैं लेकिन ट्रेक अभी पूरी तरीके से तयार नहीं हुआ है हम आप सभी को जो हमारा पुरुत्तर रेलवे बंडर है वहां से भी डबलाइं की अपडेट दिखाएंगे जो कि इस नदी के बास से जो हमारा लखनों डिविजन है वो सुरू हो जाता है यानि क लेकिन ये पूरी रिवर मुरिदाबाद डिविजन में आती है तो फ्रैंस आज की विडियो में हम आप सभी को दिखाने वाले हैं कि कितना काम अभी तक किया जा जुका है और कितना काम अभी पैंडिंग में है तो देख सकते हैं जो ट्रेक है उसका लेवल जो गड़ा और इनमें ब्रेकर लगाने का काम भी पूरा हो चुका है तो आप मांग के चाल सकते हैं कि एक से डेड़ मेने में सीतापु सिटी से सरा रिवर तक डबल लाइन का काम और साथ में रेल एलेक्टिफिकेशन का काम भी पूरा हो जाएगा क्योंकि मुरादाबाद डिविजन में जो काम है डबल लाइन का वो काफी जोरो से गया गया और सीतापु सिटी से रोजा के बीच में लगबग 75 से लेकर 80 किलोमेटर का जो सक्षन था वो पूरी तरीके से ओपन हो चुका है तो मात्र एक किलोमेटर का काम बचा हुआ है मुरादाबाद डिविजन का तो ये भी काम बहुत जल्द पूरा हो जाएगा तो दोस्तों इस वक्त हम सीतापु सिटी के दिशा में चल ले हैं और आप सभी को दूर दूर तक जो ट्रेक है वो नजर आ रहा होगा बिचा लिया गया है लेकिन अभी ट्रेक पूरी तरीके से रेडिन नहीं हुआ है अभी ट्रेक को साही से बिचा जाएगा फिर बैलाश्ट भरकर तो टीप में मसीन अपना काम करती है वो काम भी किया जाएगा और उसके बाद जो वारिंग है वो करी जाएगी आप पूर लेफ्ट हैंड साइड में एक और ट्रेक दिखाए दे रहा होगा जो कि इस ट्रेक का मौझूदा हाल में इस्तिमाल किया जा रहा है तो जब डबल लाइन नहीं पर पूरी तरीके से ओके हो जाएगी सितापू सिटी से सितापू जैंसन की बीच में तो हो सकता है कि जो पूरी तरीके से हटा दिया जाए तो दोस्तो आपको दूर दूर तक ट्रेक नजर आ रहा होगा सितापू सिटी की दिशा में तो काम की रफ्तार काफी तेज है हमारे मौझादाबाद मंडल में और सितापू सिटी से सितापू जैंसन की दूरी लगबक 3 किलिमेटर के आस पास है तो इस 3 किलिमेटर के बीच में डबल लान का काम बचा हुआ है जो कि इस काम के पूरा होने में लगबक आमान के चल सकते हैं कि ये साल पूरा लग जाएगा यानि कि नॉम्बर या दिसम्बर तक सितापू सिटी से सितापू जैंसन की बीच में डबल लान के काम पूरा हो पाएगा ऐसी संभावना नजर आ रही है क्योंकि काम के रिफ्तार अभी जो सालार रिवर का आपको पूल दिख रहा है इसके दूसरी साइड में जो हमारा लखनो डिवीजन है उसमें काम अभी काफी जादा पेंडिंग में है तो अभी बरसाथ भी होगी तो इस वज़े से हो सकता कि काम और डिले हो जाए लेकिन आप मांगे चाह सकते हैं कि इस साल में सितापुर सिटी से सितापु जेक्सन हर हाल में डवल लाइन से जुड़ जाएगा तो दोस्तों अब हम आप सभी को जो हमारा लखनो मंडल है उस साइड से भी डवलिंग की भी दिखाएंगे कि उस साइड में कितना काम अभी सभी से दिखाएंगे तो सामने आप कोम दिखाएंगे यहां पर हम खड़े हुए हैं यह हमारा लखनो डिविजन है और सामने सितापु सिटी जेक्शन की दिशा जोकी उत्तर रेलवे मंडल की दिशा में आप सभी को दिखा रहे हैं नजारा तो friends देख सकते हैं काफी बड़ा रखा गया है और बहुत ही बड़ा ये पुल बना है तो सामने ये आ गया है इनियार डिविजन का work तो देख सकते हैं अभी सिर्फ मिट्टी ब्रांक का काम किया गया है वह अभी अभी काफी ज्यादा पेंडिंग में है दोस्तों अभी इस पर बैलांश बिशा जाएगा उसके बाद कई सिलिपर डाले जाएंगे तब ट्रेक बिशाने की सुरुवात होगी तो आप सब्सक्राइब को दूर दूर तक जो ओची मार्श वह भी दिखाई दे रहेंगे तो फिलाल मुर्दाबाद डिविजन काफी आगे है तो आप ला किलाले तो आंध़ के वाीछ़ को लाइल टीबडाब हो टाई रहेंगे हैंगे